प्रेंड्स आज मैं आपको एक ऐसी ट्रिक बताने वाला हूँ जिससे आप अपने वाट्सेप की पटिकुलर चैट को लॉग कर सकते हैं वैसे तो प्ले स्टोर में बहुत सारी एप लॉग की अप्लिकेशन अविलेबल है पर फिर भी आपका कोई फ्रेंड ब्रदर याँ सिस्टर को लॉग को जब पता लग जाता है तो वो आपकी पर्सनल चैट इसली रीड कर लेता है पर अब ऐसा बिलकुल नहीं होगा क्योंकि आप अपने Android फोन में एक एप्लिकेशन इंस्टाल करके अपनी WhatsApp चैट को लॉग कर सकते हैं अगर आप ये ट्रिक सीखना चाते हैं तो वीडियो को लास तक जरूर देखे फ्रेंड्स अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करें और आप ये जो बेल के आइकॉन को देख रहे हैं इसको आउन करना ना भूले जिससे आपको मेरे न्यू वीडियो की अपडेट मिलती रहेंगी सो लेट्स स्टार्ट सबसे पहले आपको गूगल प्ले स्टोर में जाना है और यहां पर टाइप करना है वाट्स एप चैट लोकर जैसे यह टाइप करेंगे सटमें जो फूर्स्ट अप्लिकेशन शोगरी जो 4.3 की रेटिंग है आपने इसको यहां से क्लिक करना है क्लिक करने के बाद इहां से आपने इसको इंस्टाल करना है friends यह अभी new application है, इसके 10,000 downloads है पर 4.3 की rating है अगर आप इसकी details जाना चाहते हैं तो read more पे click करके read कर सकते हैं install करने के बाद आपने इसको यहां से open करना है open करने के बाद आप से यह password माँगेगा आप अपना कोई भी password set कर सकते हैं अभी मैं आपके सामने यहां पे 3000 प्रेस कर रहा हूँ then again confirm password password hint में आप कुछ भी type कर सकते हैं जैसे अभी मैंने यहां पे demo लिग दिया and okay यह free application है तो बीच बीच में आइट जाती रहेंगी आपको सिर्फ back का button प्रेस करना है अब आप यह जो नीचे plus का icon देख रहे है जैसी आप इस पर type करेंगे यहाँ पर आपको कुछ options मिलेगी जिसके बारे में मैं आपको बता देता हूँ first option है lock whatsapp chat इससे आप अपनी whatsapp की chat को lock कर सकते है second है change password जो भी मैंने password set कर रहे हैं इससे 3000 उसको अगर मैं change करना चाहूं तो मैं change कर सकता हूँ forgot password में अगर आप अपना password भूल गए तो इसको press करके आप उसे फिर से generate कर सकते है deactivate password में आप यहाँ से अपने password को enable or disable कर सकते है और last में है help अब यह मैं आपको एक demo दिखाता हूँ कि whatsapp की chat को अगर मैंने lock ने कर रहा तो वो कितना easily open हो रही है मैं अपना whatsapp open कर चुक हूँ और यह देखिए जो tips and tricks लिखा है जैसी मैंने इसमें tap करा tap करने के बाद यह open हो गई अब इसको हम lock करेंगे और उसके बाद check करेंगे क्या हूँ application work कर रही है क्या नहीं कर रही है अब आपको फिर से यह plus का icon को press करना है press करने के बाद यह जो first option आ रही है lock whatsapp chat यहाँ से आपको tap करना है tap करने के बाद जैसी आप ok करेंगे आपस यह permission मांगेगा आपको वहाँ से allow करना है यह देखिए जो second option आ रही है whatsapp chat locker यहाँ पर इसको tap करेंगे और यहाँ से बटन को on कर दीजिए and ok फिर से back करने है आपको वापिस उस application में आने plus के button पर tap करेंगे और lock whatsapp chat पर tap करने के बाद जैसी आप ok करेंगे आपका official whatsapp open हो जाएगा यह देखिए friends मेरा whatsapp open हो चुक है अब मैं यह tips and tricks पर जैसे ही tap करूँगा यह lock हो जाएगा यहाँ देखिए message आगे conversation protected ok पर press करने है अब आपकी यह chat lock हो चुकी है अब फिर से मैं अपने whatsapp के account में जाऊँगा और check करूँगा कि यह chat lock हो गई के नहीं अब इस chat में click करके देखता हूँ क्या यह सची में lock हुई है के नहीं जैसी मैंने यहाँ पर tap करा और यह password मांग रही है यहाँ से आपके सामने मैं इस पर password type करा हूँ ok and मेरा यह chat open हो गई तो देखा friends अब आपके लिए कितना easy हो चुक है अपनी personal chat को secure करना अगर आप इसको deactivate करना चाहते है तो वापिस आपको उस application में जाना पड़ेगा और वहाँ से इसको deactivate करना है अभी मैं आपको करके दिखाता हूँ friends इस application की एक बहुत अच्छी बात है अगर इसको कोई tap करना चाहेगा तो यह direct open नहीं होगी इसके लिए आपको password type करना पड़ेगा यहाँ से जैसे ही मैं वो password type करूँगा okay करूँगा और वो मेरी application open हो जागी अब यह जो tips and tricks लिखा है जैसे ही मैं इस पर tap करूँगा tap करते ही password protection remove मैं इसको कर दूँगा okay और यहाँ से यह remove हो चुका है तो देखा friends ही कितनी अच्छी application है आप आपको बिल्कुल भी कोई potential नेने की जरूरत निया कि आपकी personal private chat को कोई read कर सकता है आप भले तो app lock कोई use कर सकते हैं उसके साथ साथ इस application को भी use कर सकते हैं मैं इस application का link आपको description में दे दूँगा आप वहाँ से भी direct download कर सकते हैं इससे पहले मैंने एक video बनाया था जिससे कि आप अपने किसी भी friend को secret message whatsapp पे send कर सकते हैं अगर आपने वो video नहीं देखा तो उसका भी link आपको description में मिल जाएगा I hope friends आपको video जरूर अच्छा लगा होगा इससे like और share जरूर करिए अगर आप मुझसे कुछ भी पूछना चाते हैं तो नीचे comment करें next video के साथ मैं आपको जरूर मिलूँगा तब तक के लिए जै हिंद